नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। 99% लोग नहीं जानते कि अखरोट को कब, कैसे और किस विधि से खाया जाए। अगर आप इसको सही विधि से खाएंगे तो कैंसर, शुगर, हार्ट, त्वचा रोग, एसिडिटी, कब्ज, गठिया, भगंदर, खांसी, दमा, हाई बीपी, किडनी, लिवर इत्यादि रोग आपको जिंदगी में कभी नहीं जकड़ पाएंगे। दोस्तों, अखरोट ऊर्जा का बेहतर स्रोत है, साथ ही इसमें शरीर के लिए जरूरी पोषक तत्व, मिनरल, एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन प्रचुर मात्रा में मौजूद होते हैं। अखरोट का तेल कई रूपों में काम में लिया जाता है। इसका तेल खाना बनाने के अलावा दवाइयों और खुशबू के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। यह तेल त्वचा के सूखेपन को दूर करता है। बच्चे से लेकर बूढ़े तक के लिए सबके लिए यह गुणकारी है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं इस प्रकृति के नायाब तोहफे के बारे में। गुणों का खजाना है अखरोट। अखरोट में ओमेगा थ्री फैटी एसिड, प्रोटीन, फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। अखरोट में मोनोसैचुरेटेड फैट्स भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। अखरोट हमारी त्वचा और बालों के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होता है। यह अस्थमा, अर्थराइटिस, त्वचा की समस्याओं, एक्जिमा और सोराइसिस जैसी बीमारियों से हमारी रक्षा करता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम आपको बताएंगे अखरोट खाने के फायदे और उसके बाद आखिर में बताएंगे कि आपको कब और किस विधि से अखरोट का सेवन करना चाहिए जिससे कि आपको सबसे अधिक फायदा मिले। अगर आप उस विधि से अखरोट का सेवन करेंगे तो पूरे जीवन में आपको कभी कोई बीमारी नहीं लगेगी और बड़ी से बड़ी बीमारियां भी आपके शरीर से खत्म हो जाएंगी। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं अखरोट खाने के फायदों के बारे में। हृदय के रोगों के लिए हर दिन 25 ग्राम अखरोट के सेवन से 90% ओमेगा थ्री फैटी एसिड मिलते हैं। इससे रक्तचाप, हार्ट डिजीज और स्ट्रोक का खतरा कम होता है। कैंसर से बचाव करें। अखरोट का सेवन ब्रेस्ट कैंसर, कोलोन कैंसर और प्रोस्टेट कैंसर से बचाव करता है। ब्रेन फूड। अखरोट को ब्रेन फूड भी कहा जाता है। अखरोट में कई तरह के यौगिक मौजूद होते हैं जैसे मेलाटोनिन, विटामिन ई, कैरोटीनाइड, जो हमारे स्वास्थ्य को सही रखने में मदद करते हैं। ये यौगिक कैंसर, बुढ़ापे, सूजन और मस्तिष्क से संबंधित बीमारियों से बचाते हैं। अखरोट अल्जाइमर बीमारी का खतरा कम करता है। विटामिन का खजाना। अखरोट में प्रचुर मात्रा में विटामिन ई मौजूद होता है। विटामिन ई के अलावा इसमें बहुत सारे जरूरी विटामिन बी हैं जैसे vitamin B complex, niacin, thiamine, vitamin B six और फोलेट। अखरोट में सबसे ज्यादा विटामिन ई और प्रोटीन पाया जाता है। इसमें मीट के मुकाबले ज्यादा प्रोटीन पाया जाता है। तो अगर आप वेजिटेरियन हैं तो रोजाना इसे खाने की आदत डाल दीजिए। मिनरल का खजाना है अखरोट। अखरोट मिनरल का बेहतरीन स्रोत माना जाता है जैसे manganese, copper, potassium, calcium, iron, magnesium, zinc और सेलेनियम। प्रतिदिन मुट्ठी भर अखरोट आपके शरीर को मिनरल, विटामिन और प्रोटीन प्रदान करते हैं। वजन घटाने के लिए ओमेगा थ्री फैटी एसिड और शरीर के बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है अखरोट और मोटापा घटाने में मदद करता है, क्योंकि अखरोट के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है। पौरुष बढ़ाता है अखरोट। एंटीऑक्सीडेंट के साथ ही जिंक, पोटासियम और मैग्नीशियम जैसे मिनरल पुरुषों में वीर्य को बढ़ाते हैं। फोलेट फर्टिलिटी बढ़ाने में मदद करता है। नींद में सहायक। अखरोट नींद लाने में बहुत लाभकारी है, क्योंकि इसमें से एक हार्मोन निकलता है जिसका नाम मेलाटोनिन होता है, जिससे आराम मिलता है। अच्छी नींद पाने के लिए यह सही राशि में मेलाटोनिन रिलीज करता है। मधुमेह, यह रक्त वाहिकाओं को फैला देती है और मेटाबॉलिक सिंड्रोम को कम कर देता है, जिससे डायबिटीज कंट्रोल में रहती है। मेटाबॉलिक सिंड्रोम पर नियंत्रण। अखरोट में एंटीऑक्सीडेंट और जलन को कम करने के गुण होते हैं। ऐसे में पाचन संबंधी रोगों को दूर करने में अखरोट की अच्छी भूमिका होती है। दांतों के लिए अखरोट के स्वास्थ्य गुणों को देखते हुए डेंटिस्ट भी अखरोट को खाने की सलाह देते हैं, क्योंकि इससे हमारे दांत मजबूत होते हैं। तो आइए दोस्तों, अब जानते हैं कि अखरोट को आपको कब, कैसे और किस विधि से खाना चाहिए। अखरोट खाने की सही विधि। 15 ग्राम अखरोट एक गिलास दूध में डालकर उबालना शुरू कीजिए। उबलने के बाद पिसी हुई मिश्री मिला लीजिए। ध्यान रहे कि चीनी जो आजकल बाजार में आती है वो नहीं डालनी है। मिश्री को पीस लीजिए, वो डालनी है। अभी इसमें 2 से 4 केसर की पत्तियां डाल लीजिए। इसको अच्छे से उबलने दीजिए। अब इस मिश्रण को सुहाता सुहाता गर्म पीजिए। यह आपके लिए अत्यंत फायदेमंद है। इसके अलावा आप अखरोट को सुबह खाली पेट भी खा सकते हैं। अगर आप इन दोनों में से किसी भी विधि से अखरोट का सेवन करते हैं तो इससे आपको पूरा फायदा मिलेगा। तो दोस्तों, आप भी अखरोट का सेवन करके इससे होने वाले फायदों को उठा सकते हैं और बहुत तरह की बीमारियों से बचे रह सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।